तो गाइस, कैसे हैं आप लोग हमेजा की तरह आप अच्छ होंगे दोस्तो आज का जो वीडियो काफी जादा इंटरस्टिंग होने बारा है क्योंकि आज हमारे पास फास्ट ट्रेक की तरब से एक इंटरस्टिंग सा स्मार्ट वॉच है जिसका नाम है दोस्तो FastTrack Revolt Pro गाईज इसे मैंने Flipkart से First Sale में Purchase कर लिया था 2000 रुपए में तीन निन पहले और दोस्तो तीन निनों से इस watch को मैं टेस्ट भी कर रहा हूँ गाईज 2000 रुपए में इस watch में आपको काफी बड़िया वाले feature देखने को मिलते हैं इसमा आपको 1.97 इंचिस का AMOLED डिस्प्ले with always on display के साथ मिलता है और गाईज इसमा आपको Bluetooth calling वाला feature देखने को मिलता है functional crown भी देखने को मिल जाता है गाईज box को unbox करेंगे सारे feature हमेशा की तरह आपको अच्छे से explain करेंगे fully testing के साथ इस watch का review करेंगे और दोस्तो अपना 3 दिनों का experience भी आपके साथ share करने वाला हूँ अगर आप इसे लेने की सोच रहे हो तो दोस्तो इस बाले वीडियो को देखिए आपके सारे confusion almost दूर हो जाएंगे तो गाईज वीडियो में last तक जरू बन रही है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तो एक like तो जरू कर देना इसी तरीके का content आगे भी आप देखना चारा है तो दोस्तो चैनल को जल्दी से subscribe भी कर लिजे तो गाईज पैने box को देख लेते हैं box दोस्तो हमारा कुछ इस तरीके का बलने माला है आप सभी को पता है कि past track न मैटल के ही box देता है और दोस्तो यह मुझे काफी अच्छा भी लगता है क्योंकि गाईज इसमें watch को रखके आप carry कर सकते हैं और दोस्तो आपकी watch काफी safe मी रहती है बट गाईज box के ऊपर इनो ने कोई भी key highlight mention नहीं कर रखा है एकदम आपको clean सा box देखने को मिलता है और गाईज जब मैंने box को unbox किया तो दोस्तो box content में मुझे एक user manual देखने को मिल गया था एक आपको banier manufacture warranty card मिल जाता है cable की quality दोस्तो मुझे बढ़िया लगे है और guys length भी इनोंने काफी ठीक टाक दे रखे है तो दोस्तो काफी distance से आप अपनी watch को charge कर पाएंगे तो guys अब बात कर लेए अपने smart watch के बारे में सबसे पहले दोस्तो इसकी build और design की बात करूं तो दोस्तो इस price segment में इसका जो design है वो मुझे काफी बढ़िया लगा है और guys fully square shape का इसमें आपको dial देखने को मिल जाता है guys watch की build quality की बात के हूं तो दोस्तो build quality में मुझे काफी बढ़िया लगे है fully polycarbonate से इनोंने इसके dial को बनाया है बट दोस्तो यहां पर इनोंने जो button लगाया है वो metal का बनाया है और guys इसमें आपको functional crown देखने को मिलता है तो दोस्तो यहां से आप अपने watch pieces बगरा change कर पाएंगे और guys menu को भी operate कर पाएंगे कुछ इस तरीके से back side में आएंगे तो दोस्तो यहां पर भी इनोंने polycarbonate का use किया है सारे tensor charging pins इस side आपको speaker grill देखने को मिलेगा और guys यहां पर इनोंने microphone लगाया है strap की quality की बात पर हो तो दोस्तो strap की quality मुझे बढ़िया लगिया है fully silicone के strap आपको मिल जाते हैं तो दोस्तो टेक्शर के साथ देखने को मिलते soft काफी जादा है अगर आपसे long term हाथ में पैन के रखेंगे तो दोस्तो आपके हाथ में recess बगरा बिल्कुल भी नहीं आएंगे buckle दोस्तो इनोंने fully plastic से बनाया है तो दोस्तो यहां पर मुझे थोड़ा सा disappointing लगा है metal का बतल देना चाहिए था बट गाइस इसमें आपको replaceable strap देखने को मिल जाते है तो दोस्तो कोई भी silicone के strap से आप से replace भी कर पाएंगे तो गाइस अब बात कर लिए बाच के display के बारे में तो दोस्तो इस price segment में इस watch का जो display है ना वो मुझे काफी बढ़िया लगा है एकदम आपको flat display देखने को मिल जाता है अगर आपसे पानी बगरा में use करो जैसे hand wash करते टाइम यूज करो इसके display पे पानी गिर रहा है तो दोस्तो आपके display पे टेकेगा बिलकुल भी नहीं एकदम साफ हो जाता आपका display और दोस्तो जल्दी से इसके display पे धूल मिटी भी चिपकती नहीं है जैसे के मैंने आपको बतायता है इसमें आपको 1.97 इंचिस का AMOLED display देखने को मिलता है 395 450 पिक्सर रिजॉरेशन के साथ तो दोस्तो डिस्प्ले में colors बगरा आपको अच्छे से दिखाई देते हैं और guys display की जो सार्फ मैस है वो भी मुझे काफी तक्री लगी है आउट़ोर की visibility की बात पर में तो दोस्तो इसमें आपको 550 nits बैटनेस भी मिलता है अगर आपसे outdoor में यूज करेंगे तो दोस्तो वहाँ पर आपको side लेने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी क्योंकि guys अभी इस watch को मैं outdoor में ही देखे कड़ा हूँ यहाँ पर दोस्तो काफी तेज धूपर है तब भी दोस्तो डिस्प्ले में मुझे अच्छे से दिखाई दे रहा है और guys इसके डिस्प्ले पर ये वाला watch face मैंने इसमें लगाया है जिससे आपको इसके डिस्प्ले पर bezels बगरा अच्छे से समझ में आ जाएंगे और guys watch की connectivity की बात करेंगे तो दोस्तो fast track smart world app से आप इसे connect कर पाएंगे जो आपको app store और play store पे आसानी से मिल जाएगा और लेडी दोस्तो इस app को मैंने download कर लिया है और दोस्तो अपनी smart watch को भी connect कर लिया है app की UI मैं आपको दिखा देता हूँ app की UI दोस्तो कुछ इस तरी किसे मिल जाती है सबसे पहले दोस्तो आपको health overview देखने को मिलता है अगर आप यहां पे जा रहे तो दोस्तो यहां पे आपको सारे watch face देखने को मिल जाते है जो कि इसमा आपको 100 plus मिलने वाले हैं अगर आप setting में जा रहे तो दोस्तो setting में आपकी profile देखने को मिल जाती है notification को यहां से आप enable disable कर पाएं goal, health, my watch, journal, social connection, about और contact अस देखने को मिलता है अगर आप my watch में जा रहे तो दोस्तो यहां पे आपको मिलता है find my watch का option, quick reply को enable disable कर पाएंगे unit system, lift to view देखने को मिलता है favorite contact, sos देखने को मिलता है unpair कर पाएंगे, alarm set कर पाएंगे, camera control, weather update और दोस्तो यहां पे आपको music control देखने को मिलता है update watch, edit multi sports mode, event, reminder और दोस्तो यहां पे आपको मिलता है journal, social connection, about देखने को मिलता है तो दोस्तो यह app मुझे काफी useful लगा था watch को तो मैंने connect कर लिए अपने device से अब इसकी UI और feature को भी check out कर लेती UI दोस्तो एकदम smooth है, guys यहां पे आपको किसी भी तरीके का issue नहीं आएगा अगर आप crown button को rotate कर रहे हैं तो दोस्तो यहां से इसके कुछ default watch places आप change कर पाएंगे और दोस्तो display पे hold करने से भी आप इसके कुछ default watch places चेंज कर पाएंगे और guys, app में भी जाके आप इसके कुछ नहीं बहुत सारे watch places चेंज कर पाएंगे guys, यहां पे आपको पूरी library देखने को मिल जाती है और दोस्तो different different type के आपको watch places देखने को मिलते हैं अगर आपको display पे photo लगाने हैं तो दोस्तो custom watch place में जाके दोस्तो आप अपनी photo वगरा भी लगा पाएंगे watch के display पे अगर आप right to left सब करो हो तो दोस्तो यहां पे आपको shortcut cards देखने को मिल जाते हैं music control करने वाला feature है वो भी बहुत अच्छे से बर कर रहा है दोस्तो मैं आपको check out करके दिखा रही जाओं तो दोस्तो यहां से आप अपनी song को pause कर पाएंगे और दोस्तो play भी कर पाएंगे next कर पाएंगे और दोस्तो previous भी कर पाएंगे battery status और दोस्तो date बगरा इदर से आप check out कर पाएंगे D&D देखने को मिलता है brightness को adjust कर पाएंगे Bluetooth calling को on off कर पाएंगे और दोस्तो यहां से आप अपनी watch को silent mode पर कर पाएंगे torch देखने को मिलता है और guys setting setting को दोस्तो आगे check out कर लेंगे Left to R webs tap कर रहा हूं तो दोस्तो यहांब आपको वोई सारे shortcut 믿 दिखने को मिल जाते है down button को press कर रहा है तो दोस्तो यहांब आपको menu देखने को मिल जाता है menu में सबसे पहले आपको मिलता है My Fitness Sleep monitor देखने को मिलता है multi sports में जाएंगे अगर आपको कोई भी start करना है उसके आपको टैप कर देना सिंप्ली आपका स्पोर्स मोर्स इस्टार्ट हो जाएगा और यहां से स्पोर्स डिकॉर्ड ले पाएंगे हाटेट मोनीटर देखने को मिलता है स्ट्रेस मोनीटर अगर आप फॉन में जा रहतो दोस्तों फॉन में आपको डाला पैट स्ट्रेट मोनीटर देखने को मिलता है तो इसमें जो फाइंड माइफ फोन का फीचर है वो भी बहुत अच्छे से बढ़ कर रहा है तो चैस्ट कर के दिखा दीता हूँ काईज अभी मैंने टैब किया है और गाइस मेरे फोन में रिंग होनी लग गया है अगर आप ले आउ वाज की setting को भी check out कर लेडिये, setting में सबसे पहले आपको watch face देखने को मिलते है ring and vibrate में जारा है, तो दोस्तो यहाँ से आप अपनी watch का जो volume है वो कम जादा कर पाएंगे, और guys ring को भी on off कर पाएंगे, vibration intensity में जारा है, तो दोस्तो यहाँ से आप अपने vibration की intensity soft, moderate और strong कर पाएं आप आपको Auto Sports Recognization देखने को मिलता है, D&D देखने को मिलता है, अगर आप Display में जा रहा है तो दोस्तो यहां से आप अपने Display की Brightness को कम जदा कर पाएंगे, Screen Time Out में जा रहा है, तो दोस्तो यहां पर आपको मिल जा रहा है, 15 Maximum Second तक आप अपने Watch को देख करके रख सकते हैं, और तो दोस्तो यहां पर आपको 5-6 Language देखने को मिल जाते हैं, और दोस्तो अच्छी बात यह है, इसमां आपको Hindi Language भी देखने को मिल जाते है, Battery Saver देखने को मिलता है, Power Up, Restart देखने को मिलता है, Reset About, अब बात कर लेते हैं, Watch के Calling वाले फीचर के बारे में, तो दोस्तो कॉल आ देखने को मिल जाएगा, और दोस्तो यहां से Volume को कम जादा भी कर पाएंगे, और आपको Call को Disconnect करने को अला भी फीचर देखने को मिलता है, और इसके Microphone Speaker वो किस तरीके से बढ़ कर रहे हैं, वो भी दोस्तो यही पर मैं आपको Test करके दिखा देता हूँ, Hello, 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 हाँ, क्या दूसे बात कर रहा हूँ, मैं, नहीं, नॉर्मल है, अभी बताओ, अभी किस तरीके से आ रही है, अब लग रहा है, दूसे बात कर रहा हूँ, ओके, मिर पास एक Fast Track का Smart Watch है, ठीक है, मैं उसी से आपको अभी Calling कर रहा हूँ, Calling के लिए कैसा राएगा यह Watch, अच्छे राएग अभी मेरी Watch में 852 Steps काउंट हो रहा है, अभी मैं थोड़ा चल के आता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ, यह Watch किस तरीके से Steps काउंट कर रहा है, अभी मैं 30 Steps चल के आया था, और दूस्तों, Watch ने Accurate 30 Steps ही काउंट करे हैं, और गाज, इसके Hearted Monitor, S-Poto Monitor, और दूस्तों, Hearted की रेडिंग को चेक आउट किया, तो दूस्तों, मेरी Watch में 84 Beats per minute दिख रहा था, और दूस्तों, Professional Oximeter में 71 Beats per minute दिख रहा था, तो गाईज, यहां पे इसके रेडिंग में मुझे थोड़ा बहुत ही डिफरेंस लग रहा था, बट गाईज, फाइनली इसके रेडिंग जो आई थे न, वो बिल्कुल सेम ही आई थे, जब मैंने S2 monitor को चेक आउट किया, तो दूस्तों, मेरी Watch में 96% अभी दिखा रहा था, मेरे Blood में Oxygen है, और दूस्तों, Professional Oximeter में 97 दिख रहा था, तो दूस्तों, यहां पे मुझे Almost same ही reading देखने को मिल रहे थे, stress monitor को चेक Surface फिर रखे इसके sensor के reading को चेक आउट किया, तो दूस्तों, यहां पे इस watch ने बहुत जल्दी से error दिखा दिया था, तो guys इसमें जो beer to detect वाला feature वो अच्छे से work कर रहा है, यहां पे आपको कोई भी issue नहीं आएगा, और guys अगर आपने Always on display on कर लिया है, उसके बाद भी इसक feature है, वो work करता है, इसके battery backup के बारे में बात करें, तो दूस्तों, इस watch को लगवग मैं तीन दिनों से use भी कर रहा हूँ, guys इसे मैंने calling के लिए use किया और दूस्तों, without calling use किया था, तो guys मैंने यह observe किया है, अगर आप इस watch को without calling use करोगे, तो दूस्तों, वहां पे यह watch दो दिन का battery backup दे दीती है, और guys, दो घंटे में आपकी watch लगवग चार्ड हो जाती है, watch के कुछ extra feature के बारे में बात क्या हूँ, तो दोस्तों, यह watch आपको IP68 rated मिलती है, तो guys, fully possible है, इसे पहन के आप hand wash करो, कोई भी आपको issue नहीं आएगा, workout के दौरान, अगर आपको sweating आपको यूज कर सकते हैं, और दोस्तो बर्साथ का मौसम चल रहा है, तो दोस्तों beyond आपको इसे बर्साथ में भी यूज कर सकते हैं, कि आपको सविमन करते time यूज करना है, या नहीं करना है, दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपसे आदे घंटे तक swimming के time यूज नहीं करना है क्योंकि गाइज इसमें आपको Bluetooth कॉलिंग भी मिल रहा है तो दोस्तो वहां पे आपको इश्यू आ सकता है तो गाइज यह थी वाच के फीचर और UI UI दोस्तो डम स्मूध है यहां पे आपको किसी भी तरीकी का इश्यू नहीं आएगा और दोस्तो फीचर की बात करें तो दोस्तो अलमस्ट सभी फीचर इस वाच में आपको मिल जाते हैं और गाइज वाच को पहनने के बाद लुक कुछ इस तरीकी का आने बाला है इसका डायल दोस्तो इन्होंने फुली पॉली काइनमेट से बनाया है इसलिए दोस्तो ये वाच काफी जादा लाइट बीट है अगर आपसे स्लिप ट्रेकिंग के लिए यूज करगो तो दोस्तो वहाँ पे आपको किसी भी तरीकी का इश्यू नहीं आएगा और दोस्तो लुक वाइज देखा जाए तो दोस्तो लुक वाइज भी ये वाच काफी तग्रीम लगती है तो गाइज आप बात आती है दो हजार रुपए के प्राइज पॉइंट में से आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए अल्मोस्त सभी फीचर में आपको अच्छे से बता दिया है तो गाइज डिसीजन आपको से भी ले सकते हो क्या आपको से लेना है या नहीं लेना है अगर आपको मेरा ओपिनियन चाहिए तो दोस्तो इस प्राइस सेग्मेंट में ये वाच मुझे बैल्यू फॉर्म बनी लगी है अगर आपको भज़र्ट दो हजार रुपए और दो हजार रुपए में कोई AMOLED डिस्प्ले स्मार्ट वाच लेना चाहरे हो तो दोस्तो डेफिनिटली आप इसे पर्चेस कर सकते हो तो गाईज अई तो फास्ट ट्रेक रिवाल्ट क्रो स्मार्ट वाच का अन्वाक्सिंग रिव्यू अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तो एक लाइक तो जरूर कर देना इसी तरीके का कॉंटेंट आगे भी आप देखना चाहरे हो दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और गाईज बैल आइकन को जरूर प्रेस कर लिजिए ताकि आने वाली वीडियो की नॉटी विगिसन सबसे पहले आपको मिल सके तो गाईज मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए ठेके और बाई बाई जैहिन